हेलो चिल्डरन, वेल्कम तो आवर यूट्यूब चैनल, सेन्रा एडवान्स एजुकेशन, टुड़े वी लेंड जनल नॉलेज वोग क्लास, फोर्थ, एन टुड़े वी लेंड लेशन, शिक्स, लेशन शिक्स इस इन्सेक्टी वर्ड्स अनिमल, आज हम इस लेशन में उन प करते हो यह हमारी आर्थ है उस पर अलग अलग प्रकार के प्लांट पाएजाते, पीद, पोधे पाएजाते हैं। उनमें से कुछ ऐसे होते हैं जो कीट होते हैं , किडे मकोडे होते हैं उनको खाते हैं आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ही प्लांट के बारे में बात करेंगे जो इंसेक्ट को खाते हैं आईए देखते हैं वो कौन-कौन से प्लांट है जो इंसेक्ट को खाते हैं या इंसेक्ट वर्स प्लांट है this is general knowledge class 4 lesson 6 lesson 6 is about insectivorst plant insectivorst मतलब जो कीडो को खाने वाले plants होते है इस जो insectivorst plant बोला जाता है this word is full of amazing plants यह जो संसार है यह है amazing plants है उनसे full है उसमें बहुत सारे amazing plants है some plants eat insects कुछ plants ऐसे हैं जो कीड़े खाते हैं इंसेक्ट खाते हैं these plants are called the insectivorous plant इस तरीके के जो plant होते हैं उनको insectivorous plant बोला जाता है write the name of the following plant नीचे दिये गए plants के नाम लिखने है use the help box help box का use करके number one is the leaves of this plant look like a butterfly इस plant की जो पत्यां है leaf है वो butterfly की तरह लगती है and once insect come between the leaf अगर एक बार insect इन पत्यों के बीच में आ जाता है it closes the leaf यह अपनी पत्यों को बंद कर लेता है then leaf reopen after digesting the insect और जब पत्यों दुबारा खुलती है तो वह तभी खुलती है जब वह insect को digest कर लेती है पचा जाती है इसका नाम है Venice fly trip plant Venice fly trip plant next one is this plant is floating on water यह है जो plant है यह water पर तैरता है water पर रहता है and it is hairy in structure और इस टेक्चर में इसका ऐसे लगता है जैसे बाल से होते हैं बाल होते हैं इसका जो इस टेक्चर है बाल वाला होता है which trap insects जो की कीडों को जो इंसेक्ट है उनको ट्रैप करता है पकड़ता है इसको बोलते हैं bladder what bladder what next one is the leaves of this plant look like a long tube and produce sweet nectar यह प्लांट है यह है एक ट्यूब की तरह लगता है लंबी ट्यूब की तरह लगता है और यह है एक बहुत मीठी खुस्बू निकालता है खुस्बूदार एक नेक्टर मतलब जैसे शयाद होता है इस तरीकी का निकालता है जिसको सूंग कर ठीक है इसमेल करके जो इंसेक्ट है वो इसमें चले जाते हैं इसकी जो नेक्टर है उसको consume करने के लिए और इसका नाम है picture plant picture plant this plant produce sticky juice and shines as if it is covered with dew यह जो प्लांट है यह एक sticky juice निकालता है shines as और ऐसे चमकता है जैसे की यह dew से cover किया हुआ है जैसे इसकी साचारों तरफ जो है dew है the insect get stuck in the sticky fluid जो insect है इसकी sticky मतलब जो hard यह दिख रहा है आपको इन में फस जाते हैं इस तरीके जो तरल पदार्थ है fluid है इसमें फस जाते हैं इसका नाम है sun dew इस यू एन sun dew दी-ई-डबू तू इस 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 इन्सेक्ट विद रहरा हैD sweet smell capture and kills दैम यह जो कीड़े उनको अपनी मीठी sweet smell से लिए तरह करता है उसके बाद उनको पकड़ता है और फिर उनको मार देता है इसका नाम है कोबरा प्लांट अगर कुछ समझ में नहीं आया है वीडियो को दुबारे देख लीजेगा वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूले थेंक यू